हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Ncert tutorial के ऊपर। और यहाँ पर हम लोग इस वीडियो में पढ़ रहे हैं क्लास टेंथ Geography के चैप्टर नंबर टू को, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है forest and wildlife resources. तो यहाँ पर हमारा चैप्टर नंबर टू कौन सा है, forest and wildlife resources. और इस वीडियो में इस चैप्टर को हम कंप्लीट पढ़ने वाले हैं। तो अगर आप इस चैप्टर को जल्दी से ख़त्म करना चाहते हैं, इस वीडियो को जल्दी देखना चाहते हैं, तो आप वीडियो को 1.25x पर देखिए या फिर 1.5x पर देखिए, तो आपका ये वीडियो जल्दी खत्म हो जाएगा। नहीं तो आप अगर मेरे साथ चलना चाहते हैं नॉर्मल स्पीड पर, तब भी कोई दिक्कत नहीं है, पूरा चैप्टर आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। तो जहां पर मैं बैठा हूं यहीं पर आपको सेटिंग मिल जाएगा फास्ट करने का, नहीं तो आप नॉर्मली मेरे साथ देखिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए यहां पर सबसे पहले हम समझते हैं कि हमें इस चैप्टर में पढ़ना क्या है, ये चैप्टर किस चीज़ के ऊपर फोकस कर रहा है। तो ये देखिए, ये जो चैप्टर है ना, हमारे देश के Forest के ऊपर, हमारे देश के Wildlife के ऊपर फोकस करने वाला है कि हमारे देश के Forest की क्या स्थिति है, Wildlife की क्या स्थिति है, flaura fauna की क्या स्थिति है, हमारे देश में जो अलग विभिन्न प्रकार के जो जीव जंतु हैं उनकी क्या स्थिति है, उनको हम कैसे कैसे बचा सकते हैं, उनके सामने क्या प्रॉब्लम्स है, ये सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं। और हम देखेंगे कि भाई किस तरीके से Forest को, Wildlife को नुकसान हो रहा है, बहुत सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं। flaura क्या होता है, fauna क्या होता है, सारी चीज़ों को हम यहाँ पर समझेंगे। तो आइए हम शुरुआत करते हैं चैप्टर को। और शुरुआत में कुछ बेसिक बातें बताई गई हैं जो कि आपको पहले से पता होगा, नहीं पता है तो यहाँ पर आप देख लीजिए। यहाँ पर सिंपली कहा जा रहा है कि we share this planet with millions of other living beings, यानी कि हम जो इस पृथ्वी पर रहते हैं तो इस पृथ्वी पर हम तो अकेले रहते नहीं हैं, हमारे जैसे बहुत सारे दूसरे प्राणी हैं जो कि इस पृथ्वी पर रहते हैं, अपना खाते पीते जीते हैं, सारी चीजें करते हैं। मतलब, मतलब कि पृथ्वी पर हमारा भी घर है, उन जीव जंतुओं का भी घर है जो कि ज-, आपके आसपास जैसे कुत्ते, बिल्ली, शेर, बाघ, सांप, कीड़े मकोड़े, पेड़ पौधे, बहुत तरीके के प्राणी रहते हैं। और यहाँ तक कि आपको माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गए, बैक्टीरिया हो गए, लाइकेंस हो गए, बनियान ट्री हो गए, मतलब सारे जीव जंतु हैं वो क्या हैं, उनका घर है पृथ्वी, जिस तरीके से हमारा घर है। तो पृथ्वी पर हमारा लाइफ जितना इंपॉर्टेंट है उतना ही उनका लाइफ भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब यहां पर देखिए, तो यहां पर एक बात आपको समझना होगा कि यहां पर ऐसा नहीं है कि उनका जिंदगी दु-, अलग चल रहा है, हमारा जिंदगी अलग चल रहा है, हम दोनों में कोई इंटरेक्शन नहीं है, हम दोनों को एक दूसरे से कोई मतलब नहीं है, ऐसा नहीं है। हम इंसान हैं, लेकिन हमें जिंदा रहने के लिए दूसरे जीव जंतुओं का जिंदा रहना जरूरी है। अगर वो जिंदा रहेंगे तभी हम जिंदा रहने पाएंगे, अगर वो सारे खत्म हो गए तो हम भी खत्म हो जाएंगे। कैसे? तो उसका रीजन ये है कि हमारा जो पूरा एनवायरनमेंट है, हमारे आसपास की सारी चीजें हैं, वो एक तरीके से क्या होती हैं, मिलकर क्या बनाती हैं, एक इकोसिस्टम बनाती हैं। अब यहाँ पे इकोलॉजिकल सिस्टम भी कहते हैं, इकोसिस्टम भी कहते हैं। ये एक प्रकार का कॉम्प्लेक्स सिस्टम होता है जहां पर कि जो ऑर्गेनिज्म होता है, एक ऑर्गेनिज्म वो अपने आसपास के सराउंडिंग के ऊपर, आसपास के दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर डिपेंडेंट होता है अपने सर्वाइवल के लिए। मतलब क्या हो गया, मतलब कि आप जो जिंदा हैं आप अपने खुद को जिंदा रखने के लिए आप अपने आसपास के दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर डिपेंडेंट हैं और वो जो दूसरे ऑर्गेनिज्म हैं वो दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर डिपेंडेंट हैं, और ये पूरा मिलकर क्या बनता है, एक इकोलॉजिकल सिस्टम बनता है, जिसको कि शॉर्ट में हम इकोसिस्टम भी कहते हैं। ठीक है, तो इकोसिस्टम क्या होता है आप समझ गए। डेफिनेशन जो है वो आपको मैं करवा दूंगा जब मैं क्वेश्चन आंसर वाला वीडियो करूंगा, उसमें आपको डेफिनेशन के साथ आंसर पूरा डिटेल में मिल जाएगा। यहां पर आप समझ लीजिए कि इकोसिस्टम क्या होता है। इकोसिस्टम एक किसी भी इलाके में जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो अपने आसपास की चीज़ों के ऊपर, चाहे वो जीवित हो या फिर अजीवित हो, उनके ऊपर डिपेंड करते हैं अपने सर्वाइवल के लिए। जैसे अगर हम बात करें, जो प्लांट्स होते हैं, जो एनिमल्स होते हैं और जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, वो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को तैयार करते हैं जो कि हमारे जीने के लिए ज़रूरी है। जैसे हम लोगों को क्या चाहिए, एयर चाहिए, यानी कि ऑक्सीजन चाहिए। तो ऑक्सीजन कौन बनाता है? तो ऑक्सीजन प्लांट्स बनाते हैं। तो क्या कल अगर सारे प्लांट्स मर जाएंगे तो हम जिंदा रहने पाएंगे? जी नहीं, क्योंकि ऑक्सीजन ही नहीं बनेगा, हम जिंदा कैसे रहेंगे। इसी तरीके से जो वाटर हम पीते हैं वो हम कहाँ से लेते हैं? आसपास के सराउंडिंग से लेते हैं, नेचर से लेते हैं। तो नेचर अगर नहीं रहेगा तो हम रहेंगे? जी नहीं, बिल्कुल नहीं रहेंगे। इसी तरीके से जो सॉइल है, सॉइल में क्या होता है, पौधे तैयार होते हैं। पौधे क्या हैं? एक प्रकार के जीव जंतु हैं, वो भी उनके ऊपर हम अपना पेट चलाने के लिए, शरीर चलाने के लिए जो फूड चाहिए उसके लिए डिपेंड करते हैं। लेकिन वो पौधा जो है वो खुद को जिंदा रखने के लिए उसको जो न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं वो सॉइल से मिलते हैं। सॉइल से न्यूट्रिएंट्स कैसे मिलते हैं? तो सॉइल में बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि नाइट्रोजन को तैयार करते हैं और भी तरीके से क्या करते हैं, ह्यूमस ऐड करते हैं सॉइल में, जिससे कि जो प्लांट है वो जिंदा रहने पाता है और ग्रो करने पाता है। तो देख रहे हैं, हम अपने सर्वाइवल के लिए प्लांट के ऊपर, आसपास के डिफरेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म के ऊपर डिपेंडेंट हैं, प्लांट अपने सर्वाइवल के लिए दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर डिपेंडेंट है, और यही पूरा एक सिस्टम बनता है जिसमें कि एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर डिपेंड करता है और किसी ऑर्गेनिज्म के जाने की वजह से दूसरा ऑर्गेनिज्म जो है उस पर भी इंपैक्ट पड़ता है। ठीक है, अब यहां पर आगे कहा जा रहा है कि forest play a key role in the ecological system as these are also the primary producers of which all the living being depend. देखिए, जो ये पूरा सिस्टम हमने देखा ना कि जहां पर एक ऑर्गेनिज्म को जिंदा रहने के लिए आसपास के ऑर्गेनिज्म का जिंदा रहना जरूरी है, इसके लिए Forest जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। भाई क्यों इंपॉर्टेंट होता है? क्योंकि Forest जो है ना एक ऐसा सिस्टम तैयार करता है जहां पर जो बाकी सारे ऑर्गेनिज्म हैं उनका सर्वाइवल डिपेंड करता है। जैसे Forest में क्या है, Forest, Forest को आप क्या समझते हैं, सिर्फ जंगल है वहां पर पेड़ है क्या? जी नहीं, Forest को अगर आप समझिए तो वहां पर पेड़ भी रहते हैं, बहुत सारे ऑर्गेनिज्म भी रहते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म रहते हैं, आपके शेर, बाघ या फिर कुत्ते, बिल्ली, बहुत सारे जानवर रहते हैं जो कि वहां पर सर्वाइव करते हैं। और पूरा जो मेन शुरुआत होता है इस पूरे चेन का, जहां पर एक ऑर्गेनिज्म उसके ऊपर डिपेंड है दूसरा, उसके ऊपर दूसरा, उसके ऊपर दूसरा। ये पूरा चेन कहां से शुरू होता है? Forest से शुरू होता है। इसलिए जो Forest है ना, ये Forest आपका बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है हम सभी को जिंदा रखने के लिए। चाहे आप शहर में रहते हो या फिर जाकर अंटार्कटिका में रहें, लेकिन आपको Forest जो है ना वर्ल्ड में चाहिए ही चाहिए, उसी के ऊपर आपका लाइफ डिपेंड करता है। आपका क्या, सारे ऑर्गेनिज्म का लाइफ डिपेंड करता है, ठीक है। अब यहां पर आगे एक और चीज शुरुआत में बताई गई थी जो कि मैंने, अ, शायद ध्यान नहीं दिया या फिर बताया नहीं मैंने। यहां पर कहा जा रहा है कि this entire habitat that we live in has immense biodiversity. मतलब कि जो हम अपने आसपास के इलाके में जहां पर हम रहते हैं, यहां पर क्या है, हमारा पूरा जो हैबिटेट है, हैबिटेट मतलब कि जहां पर हम नि-, हमारा जो निवास स्थान है, वहां पर बहुत ज्यादा biodiversity है। biodiversity का मतलब क्या कि मतलब वहां पर बहुत विभिन्न विभिन्न प्रकार के जीव जंतु रहते हैं और वो जीव जंतु जो हैं वो एक तरीके से एक दूसरे पर सर्वाइव करने के लिए डिपेंड रहते हैं। biodiversity का सर्वाइवल वाला हिस्सा नहीं है। biodiversity का सिंपल मतलब क्या हो गया, यहां पर ऐसे बताया गया है, immensely rich in wildlife and cultivated species, diverse in the form and function but closely integrated in a system through multiple network of interdependence. यानी biodiversity क्या हो गया कि भाई एक को, कोई खास रीजन में बहुत विभिन्न प्रकार के आपके जो जीव जंतु रहते हैं वो आपके एक तरीके से biodiversity को डिनोट करते हैं। अब यहां पर आगे बढ़ते हैं, आता है बारी flaura और fauna की, flora and fauna in India. तो सबसे पहले सवाल उठता है कि flaura क्या होता है, fauna क्या होता है। तो यहां पर flaura एक तरीके से आपका सिंपली कहें तो जो पेड़ पौधे फूल पत्ती होती है ना, उसकी बात हो रही है। fauna में आपकी बात होती है जीव जंतुओं की, जो आपके जो जानवर होते हैं उनकी बात होती है। जो जब हम flaura की बात करते हैं तो इसका सिंपल मतलब होता है किसी एक खास इलाके में पाए जाने वाले जो पेड़ पौधे हैं उनकी बात होती है। और वहीं जो आपके fauna है तो किसी एक खास इलाके में पाए जाने वाले आपके जीव जंतु यानी कि जो जानवर वगैरह हैं उनकी बात हो रही है। तो यहां पर कहा जा रहा है कि if you look around you will be able to find that there are some animals and plants which are unique in your area. In fact India is one of the world's richest countries in terms of vast array of biological diversity. यहां पर कहा जा रहा है flaura क्या होता है, fauna क्या होता है, आप समझ गए। यहां पर आगे कहा जा रहा है कि जब आप अपने आसपास देखिएगा तो आपको क्या पता चलेगा कि कुछ ऐसे एनिमल्स या फिर कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ आपके इलाके में ही पाए जाते हैं, वर्ल्ड में और कहीं पर नहीं मिलता है। तो इससे हमें क्या पता चलता है, इससे हमें यह पता चलता है कि जो india है, हमारा देश है india, ये आपका वर्ल्ड में कुछ खास ऐसे देशों में है जहां पर बहुत ज्यादा biodiversity है, यानी कि बहुत विभिन्न प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं यहां पर। और ये ऐसा माना जाता है कि अभी तक हमें जितनी जानकारी है उससे दो से तीन गुना प्रकार के जीव जंतु भारत में आपके पाए जा सकते हैं, जिनको कि अभी खोजा जाना है या फिर अभी तक वो मिले नहीं है, ठीक है। तो यहां पर कह गए हैं तो यहाँ पर आपको एक तरीके से आपने अभी तक पढ़ लिया कि जो आपका Forest और Wildlife Resources है, इनका एक्सटेंट कितना है, वैरायटी कितना है, ये एक तरीके से आपने पढ़ लिया पीछे के क्लासेस में। तो यहाँ पर आगे देखें तो आपको एक तरीके से पता होगा कि ये सारे जो आपके Resources हैं, कौन से Resources, जो आपके Forest Resources हो गए या फिर Wildlife Resources हो गए, इनकी बात हो रही है। यानी जंगलों से जो चीज़ें हमें प्राप्त होती हैं, पेड़ पौधों से प्राप्त होती हैं, या फिर जो आपका एक तरीके से जानवरों से चीज़ें प्राप्त होती हैं, उनकी यहाँ पर बात की जा रही है। उन Resources का हमारे लाइफ में कितना इंपॉर्टेंस है ये आपको पता चल गया होगा। और ये जो डाइवर्स flaura और fauna हैं, ये हमारे लाइफ में इतना ज़्यादा इंटीग्रेटेड हैं, हम इनसे इतने जुड़े हुए हैं कि हम इनको ग्रांटेड समझ लेते हैं। यानी लगता है कि हाँ ये तो है, ये हमेशा रहेगा, हम इनका ध्यान नहीं रखेंगे, जितना मन उतना यूज़ करेंगे तो हमेशा चलते रहेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। यानी कि आप अपने आसपास देखिए, यहाँ पर अगर आप देखिए तो मैं यहाँ पर बैठा हूं, तो मैं यहाँ पर टेबल लेकर बैठा हुआ हूं लकड़ी का, जो कि आया है पेड़ से, किस चीज से, flaura से। उसी तरीके से हम जो हैं तो यहाँ पर अगर हम देखें तो इसके अलावा क्या है, इसके अलावा हमारे आसपास और भी चीज़ें हैं जो कि हमारे आसपास के जानवरों से, जीव जंतुओं से मिलती हैं। जैसे बहुत सारी दवाइयाँ जो हैं हम जानवरों से लेते हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि हम एक तरीके से पेड़ पौधे के ऊपर उनके लिए डिपेंड करते हैं, तो वो भी उनको हम क्या समझ लेते हैं कि ये हमारे लिए हैं और हम इनको जितना मन उतना यूज़ करेंगे, जैसे यूज़ करेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन ये जो पूरा आपका हमारा एनवायरनमेंट है उस पर बहुत बड़ा खतरा तैयार हो रहा है। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने काफ़ी एक मतलब गंदे तरीके से बिना ध्यान दिए एकदम आ, आ, बिना ध्यान दिए उसको यूज़ किया है, एनवायरनमेंट का बहुत दोहन किया है, बहुत गलत तरीके से इस्तेमाल किया है, इस वजह से इनसेंसिटिव होकर इस्तेमाल किया है, इसलिए हमारे एनवायरनमेंट पर बहुत बड़ा खतरा आ चुका है। ठीक है, इसके अलावा आगे और भी प्रॉब्लम है हमारे सामने। प्रॉब्लम ये है कि हमारे कुछ हिसाब से, मतलब कि कुछ जो एक्सपर्ट लोग हैं उनके द्वारा जो हिसाब लगाया गया है उसके हिसाब से ये कहा जा रहा है कि india में जितने भी flaura है, वाइल्ड flaura यानी जंगलों में जितने भी आपके पेड़ पौधे पत्तियां या फिर जो भी जीव जंतु हैं आपके flaura वाले, उनमें से दस परसेंट जो हैं वो क्या हैं, खतरे में हैं, endangered हैं, वो खत्म होने के कगार पर हैं। और इसके साथ ही बीस प्रतिशत मैमल्स यानी ट्वेंटी परसेंट मैमल्स यानी कि जो जीव जंतु, जो जानवर आप देखते हैं, गाय, बैल, सुअर, इंसान, इस तरीके के, ऐसे इंसानों में से जितने भी जीव जंतु हैं उनमें से बीस प्रतिशत जीव जंतु endangered हैं, यानी इनको क्रिटिकल की कैटेगरी में रखा गया है। और ये endangered है मतलब क्या, मतलब ये समाप्त होने वाले हैं, इस प्रजाति का एक भी जीव नहीं बचेगा, ऐसे यहां पर सिचुएशन क्रिएट हो चुके हैं हमारे सामने। हमने इस तरीके से हमारे आसपास के एनवायरनमेंट का दोहन किया है। ठीक है, अब इसके बाद आगे बढ़ें तो कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे कि चीता। चीता जो है वो एक्सटिंक्ट हो चुका है, इंडिया में एक्सटिंक्ट हो चुका है, इंडिया में अब चीता नहीं पाया जाता है, विदेशों में, दूसरे देशों में पाया जाता है। इसके अलावा पिंक हेडेड डक जो है वो भी खत्म होने के कगार पर है। Mountain quail, forest spotted owlet, plant जो मधुका इग्निसस महुआ का एक प्रजाति है वो एक तरीके से खत्म होने के कगार पर है। इसके अलावा बहुत सारे प्रजातियां ऐसी हैं, जीव जंतु ऐसे हैं जो कि बिल्कुल खत्म होने के कगार पर हैं, अगर उनको सही तरीके से संभाला नहीं गया, देखभाल नहीं की गई, कुछ नहीं किया गया तो। इसलिए यहाँ पर क्या करना होगा, हमें पूरे इन्वायरमेंट का, पूरे आसपास के जितना हमारा इन्वायरमेंट है जिसमें कि जो पेड़ पौधे हैं वो भी आ जाते हैं, जीव जंतु हैं वो भी आ जाते हैं, सबका सही तरीके से ध्यान रखना पड़ेगा। और यहाँ पर जो ये हम नंबर की बात कर रहे हैं ना, ये तो हम उन नंबर्स की बात कर रहे हैं जिन जीव जंतुओं को, जिन पेड़ पौधों को, जिन जानवरों को हम देख सकते हैं। बहुत सारे ऐसे जीव जंतु होंगे जो कि पहले ही विलुप्त हो गए, हमें पता भी नहीं चला। छोटे जो कीड़े मकोड़े हैं वो कितने सारे विलुप्त हो रहे हैं या फिर हो गए हैं वो हमें पता नहीं है। तो यहाँ पर ये जो नंबर है ना, ये नंबर बहुत कम है और सिर्फ उन जीव जंतुओं का है जो कि हम देख सकते हैं, जिनके बारे में हम जानते हैं। बहुत सारे जीव जंतुओं के बारे में हमें पता भी नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पर आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने क्या है, आगे हमारे सामने आ जाता है नेक्स्ट टॉपिक, और उसमें एक छोटा सा जानकारी आपको एक्स्ट्रा में दिया गया है, यह है वैनिशिंग Forest. वैनिशिंग Forest मतलब कि जो हमारे आसपास के जंगल हैं वो खत्म हो रहे हैं, समाप्त हो रहे हैं, इन चीज के बारे में यहां पर बात की गई है। तो यहां पर कहा जा रहा है कि जो इंडिया में इंडिया में जो डिफॉरेस्टेशन है वो बहुत बड़े स्तर पर ही हो रहा है, और जो Forest और ट्री कवर है इंडिया में वो धीरे-धीरे कम हो रहा है। फिलहाल कितना है, वो है आठ लाख सात हजार दो सौ छिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर, और ये पूरे इंडिया के ज्योग्राफिकल एरिया का 24.56% है। और यहाँ पर इसमें से डेंस Forest आ जा, Forest आ जाता है 12.4%, ओपन Forest 9.26% और मैनग्रोव आ जाता है 0.15%। तो ये सारे जो Forest के टाइप्स हैं वो तो आपने पहले पढ़ लिए हैं, क्लास 7 में पढ़ लिया है। ठीक है, यहां पर आगे कहा जाता है कि जो स्टेट ऑफ Forest रिपोर्ट है, ये 2019 में एक रिपोर्ट आता है Forest से रिलेटेड, वो आया था, उसमें यह बताया गया कि 2017 के बाद करीब 3976 स्क्वायर किलोमीटर जो है ना, ये आपका डेंस Forest का इलाका बढ़ चुका है। ये अपने आप नहीं बढ़ा है, यहाँ पर बहुत तरीके के आपको क्या किए गए हैं, कंजर्वेशन मेजर्स लिए गए हैं, इंसानों ने काम किया है इन्वायरमेंट को बचाने के लिए, जंगल को बचाने के लिए, और भी तरीके के काम करने के लिए, तब जाकर ये जो Forest एरिया है ये कुछ बढ़ा हुआ हमें दिख रहा है। लेकिन इसके अलावा बात करें तो बहुत बड़े स्तर पर Forest जो हैं वो काटे जा रहे हैं, समाप्त हो रहे हैं, बहुत कम हो रहे हैं। और Forest किस तरीके से कम हो रहे हैं ये हम आगे देखने वाले हैं। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो यहां पर आगे हमें क्या पढ़ना है, अब हमें कुछ देखने वाले हैं प्रजातियों के नाम, मतलब प्रजातियों का कैटेगरी बनाया गया है किस आधार पर, कि भाई किस प्रजाति को कितना खतरा है उस आधार पर। यानी कि जो आपका एक ऑर्गेनाइजेशन है International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि विलुप्त होने वाले जो पेड़ पौधे हैं या फिर जानवर हैं उन पर निगरानी रखता है कि कौन विलुप्त हो रहा है, कौन विलुप्त हो सकता है, कौन विलुप्त हो गया। इस आधार पर जो ये एक कैटेगरी तैयार करता है, वो कैटेगरी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हमारे सामने कौन सा कैटेगरी आ जाता है? ये आ जाता है normal species, यानी वैसे जीव जंतु, वैसे पेड़ पौधे जो कि नॉर्मल हैं, जिनको खतरा नहीं है खत्म होने का, एक्सटिंक्ट होने का खतरा नहीं है। यानी कि ऐसा जीव जंतु जिनका पॉपुलेशन बहुत अच्छे नंबर में है, वो हाल फिलहाल में एक्सटिंक्ट नहीं होंगे, पृथ्वी से गायब नहीं होंगे। एग्जाम्पल क्या हो सकता है? हम लोग ह्यूमंस, हम लोग ह्यूमन भी एक प्रकार के जीव जंतु ही हैं। और क्या हम लोग ऐसा खतरा है क्या कि हम लोग पृथ्वी से गायब हो जाएंगे? जी नहीं, बल्कि और भी बढ़ रहे हैं, बहुत ज्यादा जनसंख्या बढ़ रहा है। तो यहां पर ह्यूमंस क्या है, एक normal species हैं। इसके अलावा आसपास जो आपके जानवर आपको नॉर्मली दिख जाते हैं, जैसे डॉग आप देख सकते हैं, डॉग क्या खत्म हो जाएगा? जी नहीं, पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है। इसके अलावा जो कैटल्स आप देखते हैं जिसमें गाय, बैल, भेड़, बकरी ये सारे आ जाते हैं, इनका भी संख्या काफी अच्छा है। तो ये सारे क्या हैं, ये सारे normal species हैं। इनके सर्वाइवल के जितना पॉपुलेशन होना चाहिए उतना पॉपुलेशन है। इसके बाद आ जाता है कैटेगरी जिसको कि हम कहते हैं endangered species, यानी कि ये ऐसे जानवरों का एक कैटेगरी है या फिर पेड़ पौधों का एक कैटेगरी है जो कि जिनके ऊपर एक्सटिंक्शन का खतरा मंडरा रहा है, यानी कि इनकी संख्या इतनी कम है कि हो सकता है कि अगले दो चार साल में, दस साल में ये जो जीव जंतु है ये पृथ्वी से गायब हो जाएं। इस प्रजाति का एक भी जीव जंतु हमें देखने को भी नहीं मिले। और यहां पर ऐसा होता क्यों है? ऐसा होता इसलिए है कि हो सकता है उसके ऊपर, अ, इंसान है उसको मार रहे हैं, जैसे कि बहुत सारे जानवर होते हैं, जैसे हाथी होता है तो हाथी दांत के लिए हाथ, हाथियों को मार दिया जाता है। जो आपके शेर होते हैं, बाघ होते हैं, उनकी चमड़ियों के लिए उनको मार दिया जाता है। ऐसे रीजन की वजह से उनकी संख्या या तो कम हो रही है, या फिर जहां पर वो रहते थे, जिस इलाके में ये जानवर रहते थे, वहां पर हम जाकर किसी न किसी तरीके से परेशानी क्रिएट कर रहे हैं, वहां पर जंगलों को काट रहे हैं या फिर जाकर खुदाई कर रहे हैं, मतलब किसी न किसी तरीके से उनके लाइफ को निगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है, जिसकी वजह से उनकी संख्या कम हो रही है। और इतनी कम हो चुकी है संख्या कि कुछ दिनों में, कुछ सालों में ये पृथ्वी से गायब हो जाएंगे। ऐसी प्रजाति जो होती है जिनके ऊपर हमेशा गायब होने का खतरा मंडरा मंडरा रहा है, ये होते हैं endangered species. ठीक है, तो यहां पर एग्जाम्पल दिया गया है ब्लैक बक यानी काला हिरन जो होता है, उसके अलावा crocodile, Indian wild ass, Indian rhino, lion tail macaque या फिर संगई, ये सारे जो ऐसे जानवर हैं जो कि इंडेंजर्ड हैं, जिनको बचाने के लिए सरकार बहुत ज्यादा कोशिश कर रही है कि कैसे भी इनका संख्या जो है वो बच जाए और बना हुआ रहे और ये पृथ्वी से कंप्लीटली गायब ना हो। अब इसके बाद आ जाता है नेक्स्ट कैटेगरी, और वो क्या है, वो है vulnerable species.
ये आपके इंडेंजर्ड से थोड़ा सा सेफ होते हैं। मतलब क्या? मतलब इनकी स्थिति ऐसा नहीं है कि अगले एक दो साल में एकदम गायब हो जाएंगे, पूरी पृथ्वी, पूरी पृथ्वी पर 100 या 200 बचे हुए, ऐसी बात नहीं है। लेकिन इनके ऊपर भी खतरा है कि ये अगर इनका ध्यान नहीं रखा गया, इनका पॉपुलेशन जो है वो लगातार कम हो रहा है और इनका अगर ध्यान नहीं रखा गया तो बहुत जल्दी ये endangered species की कैटेगरी में आ जाएंगे और उसके बाद कुछ दिनों, कुछ दिनों में ये समाप्त हो जाएंगे। और ऐसा हो क्यों रहा है? क्योंकि ये जो स्पीसीज हैं, ये जो जानवर हैं, जैसे एग्जाम्पल को क्या हो सकते हैं, ब्लू शिप हो गया, एशियाटिक एलिफेंट हो गया, गैगेंटिक डॉल्फिन हो गया, ये जो जीव जंतु हैं इनके लाइफ को हम बहुत ज्यादा प्रभावित कर रहे हैं। यानी कि जहां पर इनका लाइफ होता है, जहां पर ये रहते हैं, वहां पर हम जाके बहुत दखल दे रहे हैं। जैसे कि गैगेंटिक डॉल्फिन जो है ये कहां रहता है? गंगा नदी में रहता है। गंगा नदी में अगर हम गए, वहां पर हम बड़े बड़े जहाज चलाने लगे, वहां पर हमने बड़े बड़े बांध बना दिए, वहां पर हमने बड़े बड़े क्या क्या नहर निकाल दिए। तो ये जो गैगेंटिक डॉल्फिन है इसका लाइफ को तो एक तरीके से हम इंपैक्ट कर रहे हैं और इसका जो नेचुरल लाइफ है उसको हमारी वजह से प्रॉब्लम हो रहा है और इसकी वजह से क्या होगा, ये जो गैगेंटिक डॉल्फिन है ये मरना शुरू कर देंगे या फिर इनका जो रिप्रोडक्शन है वो कम होगा और इसकी वजह से क्या होगा, इनका पॉपुलेशन बहुत स्पीड में गिरने लगेगा। फिलहाल तो ये वल्नरेबल हैं, लेकिन ये प्रॉब्लम इनके लाइफ में अगर बना रहा तो कुछ दिनों में ये इंडेंजर्ड बन जाएंगे और इंडेंजर्ड के बाद हो सकता है कुछ दिनों में ये गायब हो जाएं। ठीक है, इसी तरीके से दूसरी प्रजातियां हैं जिनके लाइफ के ऊपर भी इंसानों की एक्टिविटी, एक्टिविटी की वजह से या फिर किसी और कारण से बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है उनके लाइफ को। इसके बाद नेक्स्ट है टाइप, वो क्या है, वो है rare species. Rare species का आप जैसे नाम जान सकते हैं वैसा ही इनका परफॉर्मेंस है, यानी वैसे ही इनकी स्थिति है। ये स्पीसीज ऐसे हैं जिनका पॉपुलेशन जो है वो काफी कम है और ये बहुत मतलब इनका स्थिति ऐसा है कि ये किसी भी समय इंडेंजर्ड की कैटेगरी में जा सकते हैं या फिर वल्नरेबल की कैटेगरी में जा सकते हैं। इनकी संख्या बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत कम है और ये खास इलाके में आपको देखने को मिलेंगे, सब जगह पर नहीं पाए जाते हैं, मतलब पाए जाते हैं लेकिन अभी ऐसी स्थिति हो चुका है ये स्पीसीज का कि एक खास इलाके में आपको मिलेंगे। वैसे एक खास इलाके में जो मिलने वाला जो प्रजाति होता है उसको स्पेसिफिकली कहा जाता है endemic species, लेकिन यहां पर rare species हैं, ये आपको बहुत खोजने पर, बहुत ढूंढने पर आपको नजर आएगा। आप बहुत ढूंढिएगा तब जाकर ये दिखेगा आपको। नॉर्मली आपको रोड पर चलते फिरते ये स्पीसीज के जानवर आपको नहीं दिखते हैं। जैसे कि आप अगर देखें हिमालयन ब्राउन बियर, ये नाम जो है ना, ये जीव जो है, ये आप हिमालय के इलाके में जाइएगा तो ये आपको नॉर्मली नहीं दिखेगा, बहुत सर्च करना पड़ेगा तब जाकर आपको ये दिखेगा। या फिर इसके अलावा एशियाटिक बफेलो हो गया, डेजर्ट फॉक्स हो गया, या फिर हॉर्नबिल हो गया, ये सारे ऐसे जीव जंतु हैं जो कि रेयर हैं, मतलब देखने के लिए भी बहुत कम चांस मिलता है इनको देखने का। इसके बाद है endemic species. Endemic species क्या होते हैं? ये एक ऐसे स्पीसीज हैं, ऐसे टाइप्स ऑफ जानवर हैं जो कि एक खास इलाके में ही पाए जाते हैं, वहीं पर मिलेंगे और दुनिया में कहीं नहीं मिलेंगे। वहीं उसी इलाके में उसी जगह पर रहेंगे और वहीं पर इनका पूरा लाइफ चलेगा, कहीं दूसरी जगह पर ये आपको प्राप्त नहीं होंगे, कहीं जगह पर दिखेंगे भी नहीं। एग्जाम्पल जैसे अंडमान टील, अब नाम ही है इसका अंडमान टील, और ये जो टील है ना ये क्या कहां आएगा, अंडमान में ही पाया जाएगा। निकोबार पीजन, अब ये जो है ना पीजन, ये आपको निकोबार के रीजन में ही मिलेगा, आपको इंडिया के मेनलैंड में या फिर दूसरे स्टेट में नहीं मिलेगा। अंडमान वाइल्ड पिग तो कहां मिलेगा, ये अंडमान पर मिलेगा। मिथुन इन अरुणाचल प्रदेश, जो मिथुन जानवर है ये आपको अरुणाचल प्रदेश के रीजन में यानी नॉर्थ ईस्ट में ही मिलेगा, आपको उत्तर प्रदेश, बिहार या फिर इस इलाके में या फिर दुनिया में और कहीं भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। endemic species का मतलब क्या, जो कि एक खास इलाके में, एक खास ज्योग्राफिकल एरिया में ही पाए जाते हैं, वो होते हैं endemic species. इसके बाद extinct species, ये तो सिंपल है भाई कि जो जीव जंतु, वैसी प्रजाति, वैसा आपका स्पीसीज जिसका एक भी जीव आज पृथ्वी पर जिंदा नहीं है, वो आपका एक्सटिंक्ट हो गया, यानी कि उस प्रजाति के एक भी जानवर आज पृथ्वी पर जिंदा नहीं है। एग्जाम्पल के लिए एशियाटिक चीता, जो चीता है जो कि इंडिया में पाया जाता था वो गायब हो चुका है। यहां पर आपको बताया भी गया है कि ये जो चीता है जो कि वर्ल्ड का फास्टेस्ट जानवर हुआ करता है, ये इंडिया में गायब हो चुका है कब, उन्नीस सौ बावन में। उन्नीस सौ बावन में इसको एक्सटिंक्ट डिक्लेयर कर दिया गया इंडिया में। और शायद हाल फिलहाल में सरकार जो है वो काम कर रही है कि विदेशों से, अफ्रीका से या फिर दूसरे जगहों से कुछ चीताओं को भारत में लाया जा सके ताकि यहाँ पर उनकी संख्या फिर से शुरू की जा सके, बढ़ाया जा सके। इसके अलावा पिंक हेड डक है जो कि गायब हो चुके हैं, अब नहीं मिलते हैं, अब देखने के लिए भी आपको नहीं मिलेंगे। उन, उस प्रजाति का एक भी जीव अब पृथ्वी पर नहीं बचा हुआ है। यानी कि यहां पर चीता के बारे में आप चाहें तो पढ़ सकते हैं कि भाई किस तरीके से पाए जाते थे। जो एशियाटिक चीता है जो कि इंडिया में पाया जाता था वो गायब हो चुका है, अब नहीं मिलता है, उन्नीस सौ बावन में एक्सटिंक्ट डिक्लेयर कर दिया गया है, ठीक है। अब यहां पर आगे कढ़ें, पढ़ें तो आगे कहा जा रहा है if you look around you will be able to find out how we have transformed nature into, यानी कि अगर आप अपने आसपास देखिए तो आपको क्या पता चलेगा कि हमने अपने आसपास के नेचर को एक रिसोर्स में बदल दिया है। मतलब, मतलब कि हम वहां से सिर्फ और सिर्फ रिसोर्स ऑब्टेन करने का, रिसोर्स लेने का काम करते हैं। हम नेचर को नेचर के रूप में नहीं देखते हैं कि भाई नेचर कुछ ऐसा है जिसकी वजह से हम जिंदा हैं, हमें नेचर का ध्यान रखना है, ख्याल रखना है, ऐसा हम सोचते ही नहीं है। हम क्या सोचते हैं कि चलो चलो जंगल से जाकर लकड़ी ले आओ, जंगल से जाकर कोई जानवर ले आओ, जंगल से जाकर वहां से ये पौधा ले आओ, वहां से ये दवाई बना लो, उस पेड़ को काटोगे तो मजबूत लकड़ी मिलेगा, उस जानवर को काटोगे तो यहां पर वो मिल जाएगा, ये मिल जाएगा। मतलब हम सिर्फ क्या करते हैं, अपने आसपास के नेचर से रिसोर्स प्राप्त करने की कोशिश करते हैं, और चाहे वो आपका Forest हो या फिर Wildlife हो। एग्जाम्पल Wood, bark, leaf, rubber, medicine, dye, food, fuel, fodder, manure. मतलब कि हम सिर्फ चाहते हैं कि हमें कुछ मिल जाए, हमें अपने फायदे का कुछ मिल जाए, हम नेचर का ध्यान नहीं रखना चाहते, एनवायरनमेंट का ध्यान नहीं रखना चाहते हैं। और इस वजह से हमें क्या देखने को मिल रहा है कि हमारे आसपास के जो Forest हैं, हमारे आसपास के जो Wildlife हैं, वो काफ़ी ज़्यादा डिप्लीट भी हो चुका है। और उसका रीज़न क्या है? सिर्फ हम हैं, हम इंसान। हम इंसानों ने इतने बड़े स्तर पर इन्वायरमेंट का डिग्रेडेशन किया है, इन्वायरमेंट को नीचे स्तर पर ले गए हैं कि उसकी क्वालिटी आज बहुत ज़्यादा खराब हो चुकी है। और इंडियन Forest की बात करें तो इंडियन Forest पर सबसे ज़्यादा इंपैक्ट जो देखने को मिला है वो मिला था हमें कॉलोनियल पीरियड के दौरान, यानी जब भारत पर अंग्रेजों का शासन था उस समय पर इतने बड़े स्तर पर हमारे एनवायरनमेंट पर इंपैक्ट पड़ा था कि हम कह भी नहीं सकते हैं, बहुत बड़े स्तर पर। उसका रीजन क्या था? उसका रीजन ये था कि जब अंग्रेज यहां पर थे तो उन्होंने बहुत बड़े स्तर पर रेलवेज का एक्सपेंशन किया, एग्रीकल्चर का एक्सपेंशन किया, इसके अलावा कॉमर्शियल और साइंटिफिक फॉरेस्ट्री को बढ़ाया, माइनिंग बढ़ाया। इन सभी चीजों की वजह से बहुत बड़े स्तर पर जंगल, पेड़ या फिर पूरा एनवायरनमेंट को नुकसान हुआ। अब बोलेंगे सर इन चीजों से तो आज भी तो रेलवे का काम होता है, तो अंग्रेजों के समय ऐसा क्या हो गया कि भाई इतना ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो गया या फिर हम इतना ज्यादा बात कर रहे हैं? तो उसके कई सारे रीजन हैं। जैसे बात करें रेलवे की, अगर बात करें तो जब अंग्रेजों का शासन था तो आज जो आप देखते हैं ना कि पटरियां ऐसे बिछती हैं, तो पटरियों में ये जो सपोर्ट के लिए जो पिल्लर लगाया जाता है, ये पिल्लर पहले जो लगाया जाता था ना, ये वाला पिल्लर बीच में, वो लकड़ियों का बना हुआ होता था। जंगल काटे जाते थे, पेड़ काटे जाते थे और उससे बीच में जो ये पिलर सपोर्ट का सपोर्ट के लिए होता था रेलवे ट्रैक्स के नीचे, वो लकड़ियों का बना हुआ होता था। कई जगहों पर मैंने अभी, अभी तक देखा है कि अभी तक वो लकड़ियां अवेलेबल हैं, दिख जाएंगी आपको कहीं पर, अगर कहीं आप यार्ड में जाएंगे कहीं पर वैसा ट्रैक, पुराना ट्रैक होगा तो। तो यहां पर देखें तो इसकी वजह से बहुत बहुत बड़े स्तर पर पेड़ों को काटा गया रेलवे बिछाने के लिए। इसके अलावा एग्रीकल्चर बढ़ाने के लिए भी बहुत जंगलों को साफ करके वहां पर खेती शुरू कर दी गई। इसके अलावा कॉमर्शियल और साइंटिफिक फॉरेस्ट्री के नाम पर क्या किया गया, जंगलों को साफ कर दिया गया और वहां पर ऐसे पेड़ों को उगाया गया जिससे कि हमें टिम्बर मिल सके, यानी जो फर्नीचर वगैरह बनाने वाली मोटी-मोटी लकड़ियां होती हैं ना, वो मिल सके। ऐसा हमने काम शुरू कर दिया। हमने कहें तो अंग्रेजों ने, अंग्रेजों की सरकार के दौरान ऐसा हुआ था। और इसके बाद अगर हम देखें तो आज़ादी के बाद भी ऐसा नहीं है कि सिचुएशन बहुत बदल गया है। हमारे देश को आज़ादी मिलने के बाद भी क्या हुआ है, जो Forest है उसका depletion जारी रहा। क्यों? क्योंकि यहां पर एग्रीकल्चर को काफ़ी ज़्यादा बढ़ावा दिया गया और एग्रीकल्चर को बढ़ाने के लिए बहुत बड़े स्तर पर जंगलों को साफ किया गया और उससे भी काफ़ी निगेटिव इंपैक्ट गया हमारे Forest के ऊपर। और ऐसा कहा जाता है कि उन्नीस से 1980 के बीच में जो 26,000 स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया है Forest का, उसको एग्रीकल्चर लैंड में बदल दिया गया और वहां पर एग्रीकल्चर शुरू कर दी गई। और इसके अलावा अगर हम बात करें जो हमारे ट्राइबल इलाके हैं, खास करके जो नॉर्थ ईस्ट और सेंट्रल इलाका, यहां पर क्या हुआ था, जो झूम कल्टीवेशन होता है ना, आपने क्लास एट के हिस्ट्री में पढ़ा होगा झूम कल्टीवेशन के बारे में, झूम कल्टीवेशन या फिर शिफ्टिंग कल्टीवेशन, इसकी वजह से, जिसको कि हम स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर भी कहते हैं, उसकी वजह से बहुत बड़े स्तर पर जो हमारा एग्रीकल्चर है वो करने की वजह से जो हमारा Forest है उस पर बहुत निगेटिव इंपैक्ट पड़ा था। अब यहां पर बात करें तो आगे यहां पर कहा जा रहा है are colonial forest to be blamed. यहां पर देखिए, यहां पर कहा जा रहा है कि Forest पॉलिसीज जो कॉलोनियल, अ, अंग्रेजों के समय में जो Forest पॉलिसी अपनाई गई थी उसकी वजह से कैसे इंपैक्ट पड़ा वो यहां पर बताया गया। इसको आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, शॉर्ट है, ठीक है। अब यहां पर देखिए, यहां पर आप इमेज देख सकते हैं, कुछ खास एक्सटिंक्ट, रेयर और endangered species की तस्वीरें यहां पर दी गई हैं, आप इसको चाहे तो देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं हम, क्योंकि हमें चैप्टर पर फोकस करना है, ठीक है। अब यहां पर आगे कहा जा रहा है कि देखिए हमने अंग्रेजों की बात कर ली, अंग्रेजों के अलावा हमने एग्रीकल्चर की भी बात कर ली कि उसकी वजह से हमारे एनवायरनमेंट पर नुकसान पड़ा, Forest के ऊपर नुकसान पड़ा। लेकिन उसके अलावा बात करें तो जो बड़े-बड़े इस, आपको डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स है ना, उसकी वजह से भी बहुत ज्यादा Forest का लॉस हुआ है। कहा जा रहा है कि उन्नीस सौ इक्यावन से आज तक करीब 5000 स्क्वायर किलोमीटर Forest है उसको क्लियर किया गया है, साफ किया गया है रिवर वैली प्रोजेक्ट्स के लिए। यानी जो आप बांध वगैरह सुनते हैं कि नदियों पर बांध वगैरह बनते हैं, उसकी वजह से कितना हमारा जंगल गया, 5000 स्क्वायर किलोमीटर जंगल साफ हो गया। और यहां पर कहा जा रहा है कि आज भी, आज के समय में भी जो आपका Forest है उसको क्लियर किया जा रहा है ऐसे प्रोजेक्ट्स की वजह से, वजह से। जैसे एग्जाम्पल जो नर्मदा सागर प्रोजेक्ट है मध्य प्रदेश में, उसकी वजह से चालीस हजार हेक्टेयर Forest जो है वो काटा जाएगा, वो खत्म होगा। इसके अलावा माइनिंग जो है वो भी काफी ज्यादा बढ़ावा दिया जा रहा है, माइनिंग की वजह से भी डिफॉरेस्टेशन बहुत बड़े स्तर पर किया जा रहा है। एग्जाम्पल माइनिंग का, भाई बक्सा टाइगर रिजर्व जो है वेस्ट बंगाल में, वहां पर डोलोमाइट की माइनिंग होने लगी है, जिससे कि वहां पर जो पूरा सिचुएशन है, पूरा आपका जो इकोसिस्टम है उस पर बहुत निगेटिव इंपैक्ट पड़ा है। वहां पर बहुत सारे जीव जंतु जो हैं उनका नेचुरल घर जो है, नेचुरल हैबिटेट, उस पर बहुत ज्यादा इंपैक्ट पड़ा। साथ में जो आपके बहुत सारे जानवर जो होते हैं वो माइग्रेशन करते रहते हैं, मतलब कि एक सीजन रहेंगे इस इलाके में, दूसरे सीजन दूसरे इलाके में। तो भाई बीच में अगर, बीच रास्ते में अगर हम लोग माइनिंग करने लगेंगे तो उनका जो ट्रैवल रूट है वो आपका क्या हो जाता है, डिस्टर्ब हो जाता है। उससे भी बहुत निगेटिव इंपैक्ट पड़ता है इन जानवरों के सर्वाइवल के ऊपर, इन जानवरों के आपके लाइफ के ऊपर। इसके आगे कहा देखें तो इसके आगे कहा जा रहा है कि many foresters and environmentalist hold the view that greatest degrading factors behind the depletion of forest resources are grazing and fuel wood collection. यानी जो लकड़ियाँ चुनी जाती हैं आग जलाने के लिए घरों में या फिर जो जानवरों को चराया जाता है, उससे बहुत ज़्यादा इंपैक्ट पड़ा है हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर, ऐसा कुछ फॉरेस्टर और एनवायरमेंटलिस्ट लोगों का मानना है। लेकिन यहाँ पर अगर हम ध्यान दें तो यहाँ पर इस आर्गूमेंट में थोड़ा सा कमी है। क्या कमी है भाई? कि यहाँ पर देखिए जो फ्यूल लकड़ियों को चुना जाता है आग लगाने के लिए, वो आपको पूरे पेड़ को नहीं काटा जाता है, वहाँ पर पेड़ में से कुछ हिस्सा, कुछ टहनियों को काट कर उसको इस्तेमाल किया जाता है आग लगाने के लिए, बल्कि पूरे पेड़, पेड़ को नहीं काटा जाता है। इसलिए यहाँ पर जो आपका ये रीजन है, ये कॉज है, ये उतना वैलिड नहीं करता है या फिर उतना पॉइंट होल्ड नहीं करता है। अब यहाँ पर आगे कहा जा रहा है the forest ecosystems are repositories of some of the country's most valuable forest products, minerals and other resources that meet the demand of the rapid expanding, uh, industrial urban economy. These protected areas thus mean different things to different people. There lies the fertile ground of conflict. यानी कहा जा रहा है कि ये जो Forest का पूरा इकोसिस्टम है, यहाँ पर आपको जो कंट्री के मोस्ट वैल्यूड आपको Resources है वो आपको देखने को मिलेंगे, चाहे वो आपका मिनरल्स हो या फिर दूसरे रिसोर्स, Resources हो, Forest प्रोडक्ट हो, सब आपको जंगलों में ही देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर क्या होता है, इन चीज़ों की ज़रूरत सबको है, जो जंगलों में रहने वाले लोग हैं उनको भी है, जो शहरों में रहने वाले लोग हैं उनको भी है, इंडस्ट्रीज की को भी है और ट्राइब, ट्राइबल एरियाज में रहने वाले लोगों की भी है। तो इसलिए इस चीज़ को लेकर, इस पॉइंट को लेकर कंफ्लिक्ट काफ़ी होते रहता है, हमेशा होते रहता है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको हिमालयन यू के बारे में बताया गया है। तो हिमालयन यू क्या है, एक तरीके का मेडिसिनल प्लांट है जो कि आपको हिमाचल प्रदेश और अरुणाचल प्रदेश के इलाके में पाया जाता है। इस प्लांट की खासियत यह है कि इसमें केमिकल कंपाउंड पाया जाता है जिसको कहा जाता है टैक्सल, और ये जो आपका है ये आपका इस प्लांट के बार्क, नीडल्स और ट्विग से पाया जाता है और इसकी, इसकी मदद से क्या बनाया जाता है, कैंसर की दवाई बनाई जाती है। अब ये जो दवाई है ये आपको बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा बिकती है ये दवाई, और ये बनता किस चीज़ से है, हिमालयन यू से बनता है। अब यहाँ पर इस चीज़ की वजह से कि भाई इस पेड़ से ये दवाई बनती है, इस पेड़ों को बहुत बड़ी संख्या में काटा जा रहा है, जिसकी वजह से ये आपका पूरा प्लांटेशन, ये पूरा जो स्पेसीज है, इसके गायब होने का खतरा आ चुका है, इतना ज़्यादा इसका एक्सप्लोइटेशन किया जा रहा है। तो ये भी एक तरीके से खतरा एग्जाम्पल आपको दिखाया गया था। अब यहाँ पर आगे कहा जा रहा है कि habitat destruction, hunting, poaching, over exploitation, environmental pollution, poisoning and forest fires are factor which led है, which have led to decline in India's biodiversity.
अब यहाँ पर रीजंस बताए गए हैं कि किन चीजों की वजह से इंडिया की biodiversity के ऊपर निगेटिव इंपैक्ट पड़ा है। जब हम इंडिया का biodiversity की बात करते हैं तो मतलब क्या? मतलब कि भाई यहाँ पर पहले अगर 500 प्रकार, प्रकार के जीव रहते थे, जीव जंतु, तो ये क्या है? ये इंडिया का biodiversity है। लेकिन आज इन चीजों की वजह से जो जीव जंतुओं का घर है, हैबिटेट, वो खत्म हो गया, जानवरों का हंटिंग किया गया, पोचिंग किया गया, ओवर एक्सप्लोइटेशन, पेड़ों को बहुत ज्यादा काटा गया, इन्वायरमेंट का पॉल्यूशन हुआ, इन्वायरमेंट में पॉइजनिंग हुआ, यानी कि केमिकल वगैरह की वजह से, Forest में आग लगने की वजह से जो पहले 500 मान लीजिए जीव जंतु थे, पेड़ पौधे या फिर जानवर सबको लेके, अब कितने बचे हैं? 300 बचे हैं, 200 बचे हैं। मतलब क्या हो रहा है? मतलब इंडिया की जो biodiversity है, डिफरेंट काइंड्स ऑफ जो जीव जंतु पाए जाते हैं, उनकी संख्या कम हो रही है, biodiversity डिक्लाइन कर रहा है, ठीक है। अब यहां पर आगे कहा जा रहा है कि other important cause of environmental destruction are unequal access, inequitable consumption of resources and differential sharing of responsibility of for environmental well-being. एक और जो सबसे बड़ा रीजन है एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन का, वो ये है कि कुछ लोगों के हाथों में ज़्यादा Resources हैं, कुछ लोगों के हाथों में कम Resources हैं, कुछ लोग जो हैं वो सिर्फ Resources का दोहन करते हैं, उसका इस्तेमाल करते हैं अपने लाइफ को बेहतर बनाने के लिए, और कुछ लोग जो हैं वो एनवायरमेंट को बचाना चाहते हैं, उसकी मदद करना चाहते हैं। जैसे एग्जाम्पल यहाँ पर दिया गया है कि कई बार कहा जाता है ऐसा कि जो third world, third world country है, थर्ड वर्ल्ड कंट्री कहने का मतलब क्या कि आपका जो अफ्रीका हो गया, चाइना हो गया, इंडिया हो गया, और इस तरीके के जो देश हो गए जो अभी उतने ज़्यादा डेवलप्ड नहीं हैं, इन देशों में जनसंख्या ज़्यादा है ना, इसलिए क्या होता है, इसलिए एनवायरनमेंट पर बहुत निगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है। तो क्या ये लॉजिक सही है? जी नहीं, बिल्कुल लॉजिक सही नहीं है। क्यों नहीं सही है? इसका कारण है कि भाई देखो, हो सकता है कि इंडिया में पॉपुलेशन ज़्यादा हो, पूरे वर्ल्ड के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा हो, चाइना में भी बहुत ज़्यादा हो, लेकिन जो इस इलाके के लोग हैं, थर्ड वर्ल्ड के कंट्री के जो लोग, लोग हैं, इंडिया के, चाइना के, अफ्रीका के जो लोग हैं, ये जो रिसोर्स कंजम्पशन करते हैं ना, ये एक अमेरिकी नागरिक के कंपैरिजन में बहुत कम है। जैसे उदाहरण दिया गया है कि एक आम आदमी अमेरिका का वो 40 गुना ज्यादा रिसोर्स कंज्यूम करता है एक सोमालिया में रहने वाले व्यक्ति के कंपैरिजन में। तो भाई बताइए, बताइए कि भाई सोमाली का एक आदमी और अमेरिका का एक आदमी कितना ज्यादा एनवायरमेंट डिग्रेडेशन कर रहा है, तो क्या उसके लिए इंडिया के लोग, चाइना के लोग, अफ्रीका के लोग जिम्मेदार हैं? जी नहीं। इंडिया के, चाइना के, अफ्रीका के लोग मिलाकर जितना एनवायरमेंट डिग्रेडेशन करते हैं, उससे कई गुना ज्यादा अमेरिका या फिर यूरोप हमसे कम पॉपुलेशन होने के बावजूद भी कर देता है। तो इसलिए क्या होता है अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, अनइक्वल एक्सेस और अनइक्वल रिस्पॉन्सिबिलिटी की वजह से कुछ लोग ज़्यादा इन्वायरमेंट को डिग्रेड करते हैं और कुछ लोग जो हैं वो उतना डिग्रेड नहीं करते हैं, लेकिन उनके ऊपर प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा फेस उनको करना पड़ता है। इसी तरीके से बताया गया है कि इंडिया में, इंडिया के सोसाइटी में जो सबसे अमीर 5% लोग हैं वो इकोलॉजिकल डैमेज ज़्यादा करते हैं सबसे गरीब 25% के कंपैरिजन में। तो यहां पर बताइए कि कौन ज़्यादा जिम्मेदार है, किसने ज़्यादा इन्वायरमेंट का डिग्रेडेशन किया। और यहां पर इससे क्या होता है, जो गरीब लोग हैं जो उतना ज़्यादा Resources का कंजम्पशन नहीं करते हैं वो एक तरीके से इन्वायरमेंट के प्रति ज़्यादा सजग हैं, वो इन्वायरमेंट को ज़्यादा बचाना चाहते हैं। अमीर लोगों को या फिर जिनके हाथ में Resources हैं उनको उतना फर्क भी नहीं पड़ता है। ठीक है, अब यहाँ पर डू you know है, उसमें आपको एक्स्ट्रा नॉलेज दिया गया है, इसको आप खुद से देख लीजिएगा। एक्टिविटी भी आप चाहें तो खुद से देख सकते हैं। अब आगे देखते हैं, आगे यहाँ पर क्या कहा जा रहा है। आगे यहां पर कहा जा रहा है कि the destruction of forest and wildlife is not just a biological issue. ये सिर्फ बायोलॉजिकल इशू नहीं है कि, अ, कुछ जीव जंतु मर जाएंगे, कुछ जानवर मर जाएंगे, ऐसा सिर्फ प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम इसके अलावा कल्चरल डाइवर्सिटी से भी रिलेटेड है। क्योंकि यहां पर क्या होता है, यहां पर जंगलों में सिर्फ ऐसा नहीं है कि जीव जंतु रहते हैं या फिर पेड़ पौधे जानवर रहते हैं, ऐसी बात नहीं होती है। यहां पर बहुत सारे ऐसे कम्युनिटी हैं, बहुत सारे ऐसे ट्राइब्स हैं जो कि अपने लाइफ के लिए, अपने सर्वाइवल के लिए कहां पर डिपेंड करते हैं, Forest के ऊपर डिपेंड करते हैं। और यहां पर इनके लाइफ में जितनी भी जरूरत की चीजें हैं, चाहे कि उनका जो ड्रिंक करने के लिए कुछ हो, मेडिसिन हो, कल्चर हो, स्पिरिचुअलिटी हो, सब चीज कहां डिपेंड करता है, जंगलों के ऊपर डिपेंड करता है। तो जब यहां पर किसी भी तरीके का प्रॉब्लम क्रिएट होता है तो इनके लाइफ के ऊपर भी बहुत ज्यादा इंपैक्ट क्रिएट होता है। इंडिया के बहुत सारे सोसाइटी में जो महिलाएं हैं वो क्या करती हैं, फ्यूल वुड कलेक्ट करने का काम, फॉडर वाटर को कलेक्ट करने का काम, ये सारे काम कौन करता है, महिलाएं करती हैं। तो जब भी Resources डिप्लीट होते हैं तो इनके लाइफ के ऊपर, ऊपर भी इंपैक्ट पड़ता है। कैसे? मान लीजिए कि कोई महिला है, वो क्या करती है, इन जंगल में से लकड़ियों चुनने, चुनने के लिए लकड़ियां चुनने जाती है, लेकिन मान लीजिए जंगलों को साफ कर दिया गया तो अब उसको लकड़ियां चुनने के लिए और दूर जाना पड़ेगा। पहले मान लीजिए 2 किलोमीटर जाती थी, अब 10 किलोमीटर जाएगी, 5 किलोमीटर जाएगी, तो उसके लाइफ के ऊपर भी इंपैक्ट पड़ा। इसके अलावा मान लीजिए कि इनको खाने पीने के लिए सामान जंगलों से मिलता था, पहले यहां पर 2 किलोमीटर दूर जंगल था, जंगलों को साफ कर दिया गया, अब जाकर 10 किलोमीटर दूर जंगल है, वहां से लाना होगा। तो इसलिए क्या होता है, इन लोगों के लाइफ के ऊपर भी इंपैक्ट पड़ता है। और इन तरीके से जो महिलाएं मान लीजिए कि जा रही हैं सामान लेने जंगलों में, फ्यूल वुड वगैरह, तो उनके अ, जो डेली लाइफ है उस पर भी इंपैक्ट पड़ता है, उनको हेल्थ प्रॉब्लम भी होता है और परिवार का वो ध्यान भी नहीं रखने पाती हैं। और इस तरीके से जो प्रॉब्लम होता है उससे और भी तरीके के प्रॉब्लम क्रिएट होते हैं, जैसे कि आपको डिफॉरेस्टेशन की वजह से आपको फ्लड भी आ सकता है, क्योंकि जो पेड़ होते हैं वो मिट्टी को पकड़ने का, बाढ़ को रोकने का भी काम करते हैं। इसके अलावा इलाके में सूखा भी पड़ सकता है Forest की कटाई करने की वजह से। और इसके अलावा इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन की वजह से पॉवर्टी भी हमें गरीबी, भुखमरी की स्थिति भी देखने को मिल सकती है।
तो इसलिए Forest और Wildlife जो है ना, ये हमारे लाइफ के लिए, सिर्फ हमारे लाइफ के लिए नहीं, सभी के लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और एनवायरनमेंट को बचाना हमारे लिए एक तरीके से रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ताकि सभी लोगों की लाइफ को बढ़िया बनाकर रखा जा सके। और इसलिए क्या करना होगा, हमें Wildlife और Forest को बचाने के लिए बहुत अच्छे स्ट्रेटेजीज अपनाने होंगे, ताकि इनको हम बचा कर रख सकें और इनको हम एक तरीके से बेहतर बना सकें। इसके बाद हमारे सामने टॉपिक आ जाता है conservation of forest and wildlife in India, यानी इंडिया में वाइल्ड Forest और Wildlife को कंजर्वेशन करने के लिए क्या-क्या तरीके अपनाए जाते हैं। आज के समय में Forest का कंजर्वेशन, Wildlife का कंजर्वेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया है, क्योंकि आज के समय में जो हमारा रेट है डिग्रेडेशन का, आज के समय में जो डिक्लाइन है हमारा Wildlife पॉपुलेशन का या फिर फॉरेस्ट्री का, वो बहुत ज़्यादा है। तो अगर हम आज से और अभी से कंजर्वेशन को बहुत अच्छी तरीके से अगर नहीं करते हैं तो कुछ सालों में हो सकता है बहुत बड़ी संख्या में जो Wildlife है, फॉरेस्ट्री है, वो गायब हो जाए। तो इसलिए क्या करना होगा, हम लोग को फॉरेस्ट्री या फिर Wildlife को बचाने के लिए कंजर्वेशन के ऊपर ध्यान देना होगा। लेकिन बात है कि हम करें क्या, किस तरीके से हम कंजर्वेशन कर सकते हैं, Forest और Wildlife को हम कैसे मदद कर सकते हैं, कैसे बचा सकते हैं। तो देखिए यहां पर देखिए जो कंजर्वेशन है उसका मतलब क्या होता है, हम कंजर्वेशन में क्या टारगेट करते हैं। तो conservation preserves the ecological diversity and our life support system, यानी कि जो कंजर्वेशन है उसमें हमेशा हम ये टारगेट करते हैं कि जो इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी है, यानी कि जो अलग-अलग प्रजातियां हैं उनका बैलेंस हम बनाकर रख सकें, और साथ में जो हमारा लाइफ सपोर्ट सिस्टम है, यानी कि जो वाटर है, एयर है और सॉइल है, ये हमें जिन चीज़ों से मिलता है उनको भी हम बना कर रख सकें, बचा कर रख सकें। अब यहां पर देखिए कंजर्वेशन से हमें फायदा क्या होता है। जो कंजर्वेशन है Forest या फिर Wildlife का, उससे हमें फायदा होता है जेनेटिक डाइवर्सिटी हमें मिलता है। मतलब, मतलब कि अलग-अलग प्रकार की प्रजातियां हमारे आसपास मौजूद होती हैं, जिससे कि नए स्पीसीज, नए ब्रीडिंग, उनके बीच में ब्रीडिंग वगैरह अच्छी क्वालिटी की हो पाती है। मतलब जैसे सिंपली यहां पर यह कहना चाहता है कि देखिए हमारे पास मान लीजिए कि एक पौधा है, मान लीजिए गोभी का फूल है, तो गोभी भी कई प्रकार के होते हैं, एक है, एक है या फिर इसके अलावा एक है, तीनों में क्या है, अलग-अलग जीन्स हैं। तो जब इनका ब्रीडिंग होगा ना, तो उनसे जो नया गोभी बनेगा या फिर इस तरीके से जो मिक्सिंग होगा उससे जो नया गोभी बनेगा वो अच्छी क्वालिटी का बनेगा, उसमें अच्छे गुण आएंगे, अच्छे ट्रेट्स आएंगे और अलग-अलग वेराइटी हमें अलग-अलग फायदा देगी। लेकिन अगर इसमें से कोई वेराइटी गायब हो जाए तो उसमें जो अच्छे गुण हैं वो भी तो गायब हो जाएंगे ना। तो इसलिए क्या करना चाहिए, हमें कंजर्वेशन करना चाहिए ताकि जो डाइवर्सिटी है, जेनेटिक डाइवर्सिटी, वो बनी रहे, जिससे ब्रीडिंग हो सके और भी चीजें हो सके और नए बेहतर आपको जो जीव जंतु हैं या फिर पौधे आपको प्राप्त हो सके।
जैसे एग्जाम्पल के लिए कहा गया है कि आज भी जो हमारा क्रॉप है, मतलब जो हम अनाज यूज करते हैं अपने खाने पीने के लिए, वो ट्रेडिशनल क्रॉप है। मतलब कि जो आपके वीट, बार्ली, जौ, गेहूं, चावल जो भी है, ये सारे चीज़ें हम अपनाते हैं जो कि कई पिछले 100, 200, 500 सालों से यही यूज़ हो रहे हैं। और यहाँ पर क्या है, इनको भी बचा कर रखने की ज़रूरत है और भी तरीके से हमें नए सोर्सेज की भी ज़रूरत है। इसके अलावा जो आपका फिशरीज हैं, जो फिशेज हम कंज्यूम करते हैं, वो भी एक तरीके से आपके एक्वेटिक biodiversity के ऊपर डिपेंड करते हैं। मतलब कि जो पॉन्ड है, जो रिवर है, जो ओशियन है, उसमें अलग-अलग तरीके के जीव होंगे, तभी जो आपका फिशेज है वो सर्वाइव करने पाएंगे और तभी वो हमको प्राप्त होने पाएंगे। मतलब कि उनके सर्वाइवल के लिए भी हमें डाइवर्सिटी बनाकर रखनी है और साथ में अपने सर्वाइवल को भी बनाए रखने के लिए हमें क्या करना है, डाइवर्सिटी बनाकर रखना है। अब आगे बढ़ें तो आगे यहाँ पर समझाया जा रहा है या बताया जा रहा है कि देखिए जब 1960s चल रहे थे, 1970 चल रहा था, 1960 से 70 और 70 से 80 जब चल रहा था, उस समय जो कंजर्वेशनिस्ट थे, यानी जो कंजर्वेशन करना चाहते थे, उन्होंने क्या किया कि भाई डिमांड किया कि भाई सरकार क्या करे, national wildlife protection programme चलाए, जिसके तहत सरकार कानून बनाएगी, डिसीजन लेगी ताकि जो Wildlife है उसको बचाया जा सके इंडिया में। इसकी वजह से आगे चलकर Indian wildlife protection act लाया गया। ये आया था 1972 में। इसमें मेन टारगेट क्या था? मेन टारगेट था कि जो भी जीव जंतु हैं जिनके जान को खतरा है, एक्सटिंक्शन का खतरा है, उनको बचाया जा सके। अब यहां पर उनमें मेन टारगेट क्या किया गया, उनके हैबिटेट को बचाने के लिए, मतलब कि जिन जहां पर उनका घर है, जिस इलाके में रहते हैं, जैसे इन्वायरमेंट में वो जीव जंतु रहते हैं, हम उस इन्वायरमेंट को कंजर्व करके रखेंगे जिससे कि वो जीव जंतु भी बच सके। अब इसके लिए क्या किया गया, ऑल इंडिया लिस्ट बनाया गया जिसमें कि प्रोटेक्टेड स्पीसीज को रखा गया कि भाई इस इस प्रजाति के जानवर को क्या करना है, कोई भी मार नहीं सकता है, कोई भी उसको एक तरीके से पकड़ नहीं सकता है, उसको चमड़ी के लिए, मांस के लिए या फिर किसी और भी चीज़ के लिए हत्या नहीं किया जा सकता है, और उसके ऊपर सजा भी कर दिया गया। जिससे क्या किया गया कि जो पॉपुलेशन है, जो कि endangered species है, endangered species आपको पता है कि क्या है, हमने पहले बात कर लिया। इन endangered species का जो पॉपुलेशन है, संख्या है, उसको बढ़ाने के लिए काम किए गए। और इसके लिए क्या किया गया, हंटिंग बैन कर दिया गया, लीगल प्रोटेक्शन दे दिया गया उनके हैबिटेट को, और इसके साथ ही Wildlife का जो ट्रेड है उसको रेस्ट्रिक्ट कर दिया गया। मतलब जैसे आप हाथी के दांत को, हाथी को मारकर उसके दांत को जाकर मार्केट में नहीं बेच सकते हैं, शेर या फिर बाघ के चमड़ी को आप मार्केट में नहीं बेच सकते हैं, उनके मांस को नहीं बेच सकते हैं, ये सारे चीजों का बिक्री पर बैन लगा दिया गया। इसके साथ ही सरकार ने कई सारे नेशनल पार्क्स बनाए जहां पर इनके हैबिटेट को बचा कर रखने की कोशिश की गई। Wildlife सेंचुरी बनाए गए जहां पर कि इनको एक तरीके से ऐसा इलाका दिया गया जहां पर कि कोई किसी भी तरीके से जो पब्लिक है, ह्यूमंस है, वो इंटरफेयर नहीं करेंगे।
और इसके अलावा बात करें तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने कई सारे प्रोजेक्ट चलाए जिसके जरिए अलग-अलग एनिमल्स को जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा खतरा था उनको बचाने के लिए काम किए गए। जैसे एग्जाम्पल में आपका टाइगर के बारे में आपने सुना होगा, प्रोजेक्ट टाइगर, जिस जो कि आपको यहां पर देखना है नीचे, प्रोजेक्ट टाइगर चलाया गया टाइगर को बचाने के लिए। इसके अलावा जो आपके वन हॉर्न्ड राइनोसोरस है उनको बचाने के लिए काम किए गए, जो कश्मीरी स्टैग है या फिर हंगुल है, क्रोकोडाइल्स, अलग-अलग प्रकार के क्रोकोडाइल को बचाने के लिए, मतलब कि बहुत तरीके के जीव जंतुओं को बचाने के लिए अलग-अलग कई सारे प्रोग्राम चलाए गए और उनकी जनसंख्या को बढ़ाने की कोशिश की गई, जिससे कि वो जो जीव जंतु हैं वो विलुप्त या फिर एक्सटिंक्शन के कगार पर ना पहुंचे। और इसके लिए कई सारे काम किए गए, जैसे हंटिंग, ट्रेडिंग, या फिर अगर कोई हंटिंग करता है तो उसके ऊपर सजा वगैरह का भी काम किया गया था। अब यहां पर प्रोजेक्ट टाइगर की बात करें तो प्रोजेक्ट टाइगर एक तरीके से टाइगर के पॉपुलेशन को वापस से बढ़ाने के लिए चलाया गया था और इसकी शुरुआत 1973 में हुई थी, जब न-, जब लोगों को लगा कि भाई देखो टाइगर्स की जनसंख्या बहुत कम हो रही है। कितनी कम हो चुकी थी, 1827 हो चुकी थी उस समय में, और जबकि 100 साल पहले कितनी हुआ करती थी, 55,000 हुआ करती थी। तो इस चीज को देखते हुए कई सारे डिसीजन लिए गए, काम किए गए। आप डिटेल में देखना चाहते हैं तो यहां पर इसको देख सकते हैं। मैं आगे बढ़ रहा हूं। अब यहां पर देखिए शुरुआत में क्या किया गया था, अलग-अलग जानवरों को के ऊपर अलग-अलग फोकस किया गया था कि भाई इस जानवर के जान को खतरा है इसको बचाओ, दूसरा जानवर है उसकी जनसंख्या को बढ़ाओ, उसको बचाओ, अलग-अलग। लेकिन क्या हुआ, धीरे-धीरे ये पूरा स्ट्रेटेजी में चेंज हुआ और आज जो हम कंजर्वेशन पर ध्यान देते हैं उसमें हम biodiversity के ऊपर ध्यान देते हैं, यानी कि ज्यादा से ज्यादा प्रजातियों को बनाकर रखा जा सके, ज्यादा से ज्यादा प्रजातियों की जनसंख्या को बढ़ाया जाए, ताकि वहां पर क्या हो, सभी प्रजातियों का सेम लेवल पर डेवलपमेंट हो सके और उनका कंजर्वेशन हो सके। अब यहां पर देखिए इसके लिए बहुत ज्यादा आपको अलग-अलग कंजर्वेशन लेने की जरूरत है या फिर उसके ऊपर काम भी किया गया है। और यहां पर आज के समय में जो इंसेक्ट हैं या फिर छोटे-छोटे पौधे हैं, घास हैं, उनके ऊपर भी ध्यान दिया जा रहा है कि भाई उनकी पॉपुलेशन को भी बढ़ाया जा सके। अब यहां पर जो Wildlife एक्ट आया है, 1980 का Wildlife एक्ट या फिर 1986 का Wildlife एक्ट, इसमें सैकड़ों की संख्या में butterfly, moth, beetle, dragon fly, इन सबको जोड़ा गया ताकि इनको, इनको भी प्रोटेक्टेड की कैटेगरी में रखा जा सके और इनके भी संख्या को बनाकर रखने की कोशिश की जा सके। और ये शुरुआत जब हुई थी, इस शुरुआत के समय में इनमें सिर्फ 6 स्पेसीज थे, आज सैकड़ों की संख्या में स्पेसीज हैं। अब यहां पर Forest की बात करते हैं। Forest की बात की जा रही है कि भाई देखो india में Forest के कई सारे क्लासिफिकेशन किए गए हैं, कई सारे कैटेगरीज बनाए गए हैं, उनके डेंसिटी के आधार पर, उनको कितना पब्लिक यूज कर सकता है इस आधार पर। तो यहां पर देखिए तो इंडिया में जो ये काम है ये अंग्रेजों के समय से ही किया जा रहा है और अंग्रेजों के समय से ही जो Forest है इंडिया में वो सरकार के कंट्रोल में होती है, सरकार उसको मैनेज करती है, सरकार हैंडल करती है। और कुछ इलाके हैं Forest के जिसको कि पब्लिक हैंडल कर सकती है, बाकी मेनली जो आपका जंगल होता है, Forest होता है, उसको ओन कौन करता है, Forest डिपार्टमेंट करता है या फिर दूसरे कोई गवर्नमेंट डिपार्टमेंट करते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहला कैटेगरी है Forest का, वो है रिजर्व रिजर्व Forest. ये एक तरीके से ऐसा Forest है जो कि कंप्लीटली रिजर्व्ड है, मतलब कि आप वहां पर एंटर नहीं कर सकते हैं, वहां पर जानवरों को मार नहीं सकते हैं, वहां से लकड़ियां नहीं चुन सकते हैं, कुछ भी नहीं कर सकते हैं आप, आपका एंट्री तक वहां पर बैंड है। और यहां पर इनको कहा जाता है रिजर्व Forest. ये बिल्कुल भी रिजर्व्ड हैं वहां के जो जीव जंतु हैं उनके लिए, आप वहां पर नहीं जा सकते हैं। और ये पूरे इंडिया में जितने भी Forest हैं उसका आधा से भी ज्यादा Forest है आपका क्या, रिजर्व Forest. और रिजर्व Forest जो है उनको मोस्ट वैल्यूएबल के कैटेगरी में रखा जाता है। क्यों? क्योंकि यहां पर बहुत बड़ी संख्या में आपके जो आपको biodiversity है वो पाई जाती है, बहुत बड़ी संख्या में प्रजातियां पाई जाती हैं, स्पेसीज पाए जाते हैं यहां पर। और ये Forest और Wildlife के कंजर्वेशन के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद दूसरा होता है प्रोटेक्टेड Forest. प्रोटेक्टेड Forest भी एक तरीके से कंजर्वेशन की कैटेगरी से इंपॉर्टेंट होता है हिसाब से, लेकिन यहां पर रिजर्व Forest और, और प्रोटेक्टेड Forest में अंतर सिर्फ यह होता है कि रिजर्व Forest में किसी भी रीजन से, किसी भी कारण से कोई भी व्यक्ति वहां पर नहीं जा सकता है उस जंगल में। लेकिन जब हम प्रोटेक्टेड Forest की बात करते हैं तो यहां पर क्या होता है कि कोई भी व्यक्ति है, जैसे मैं हूं, आप हूं, आपको स्पेशल कंडीशन में वहां पर एंट्री का परमिशन मिल जाएगा। जैसे कि आप उसी जंगल के आसपास रहते हैं, आपको वहां पर आपका जो सर्वाइवल है उसी जंगल के ऊपर डिपेंड करता है, Forest के ऊपर डिपेंड करता है, तो आपको सरकार परमिशन दे सकती है, आपको वहां पर छूट दिया जा सकता है जाने का। और इंडिया में जितना भी Forest है उसका वन थर्ड Forest जो है वो आपका प्रोटेक्टेड Forest की कैटेगरी में आता है। और यहाँ पर इस Forest को बचाया जाता है इस हिसाब से कि यहाँ पर इस Forest का किसी भी प्रकार से और भी depletion ना हो, मतलब कि जितना घनत्व, जितना डेंसिटी है Forest का वो बना हुआ रहे और भी ज्यादा उनका डेंसिटी कम ना हो। अब इसके बाद तीसरा कैटेगरी आ जाता है अनक्लास्ड Forest. अनक्लास्ड Forest क्या होता है? सिंपली दोनों के बाद जो बच गया Forest वो आपका अनक्लास्ड Forest होता है। अब ये जो अनक्लास्ड Forest है ना, इसमें आपका कुछ Forest हो सकता है सरकार कंट्रोल करती हो, कुछ Forest के मालिक कोई आदमी भी हो सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, या फिर कोई गांव वगैरह समाज भी हो सकता है, ठीक है। अब यहां पर देखिए, यहां पर आपका कहा जा रहा है कि जो रिजर्व और प्रोटेक्टेड Forest होते हैं इनको परमानेंट Forest की कैटेगरी में रखा जाता है। मतलब, मतलब कि यहां पर आपको टिम्बर या फिर दूसरे Forest प्रोड्यूस या फिर और भी प्रोटेक्टिव रीजन की वजह से इनको बचा कर रखा जाता है। और अगर बात करें तो मध्य प्रदेश जो है वो सबसे बड़ा आपका रिजर्व Forest के हिसाब से है, यानी कि मध्य प्रदेश का 75 परसेंट जो इलाका है जंगल का वो आपका रिजर्व Forest में आता है। और इसके अलावा जम्मू कश्मीर या फिर आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड, केरल, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र, ये सारे ऐसे इलाके हैं जहां पर रिजर्व Forest की संख्या बहुत ज़्यादा है। वहीं जो बिहार, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान है, वहां पर मेनली आपका प्रोटेक्टेड Forest देखने को मिलते हैं। इसके अलावा जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है, गुजरात के कुछ हिस्से हैं, वहां पर Forest जो है वो अनक्लास्ड Forest के कैटेगरी में आते हैं, जो कि सरकार के द्वारा मैनेज नहीं किए जाते हैं, लोकल कम्युनिटी के द्वारा मैनेज किए जाते हैं या फिर कंट्रोल किए जाते हैं। अब यहां पर आगे है टॉपिक कम्युनिटी एंड कंजर्वेशन, यानी कि जो इंडियन कम्युनिटी है, समाज है, वो किस तरीके से कंजर्वेशन में मदद करता है, एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है। अब देखिए यहां पर जो कंजर्वेशन स्ट्रेटेजीज हैं वो इंडिया में नए नहीं है। ऐसा नहीं है कि जब इंडिया आज़ाद हुआ तो अचानक से लोगों को नींद टूटा और बोले कि नहीं नहीं अब कंजर्वेशन करेंगे, ऐसी बात नहीं है। इंडिया में बहुत पुराने समय से कंजर्वेशन का काम किया जा रहा है, चाहे वो Forest हो या फिर और भी चीज़ें हो। हमें हमेशा ये ध्यान रखना होगा कि जो ट्राइबल कम्युनिटी है या फिर जो Forest कम्युनिटी है, जो कि ऐसे लोग जो कि जिनका ट्रेडिशनल होम जंगलों में है, वो सैकड़ों सालों से, हजारों सालों से जंगलों में रहते आए हैं और जंगलों को और जंगलों के जानवरों को, जीव जंतुओं को बचाते आए हैं। इंडिया के कुछ इलाके में जो लोकल कम्युनिटीज़ हैं वो हमेशा से मेहनत करते आए हैं कि जो लोकल हैबिटेट हैं, जो लोकल इलाके हैं जंगलों के, जहां पर अलग-अलग जीव जंतु रहते हैं, उनको बचा कर रखा जा सके। और ये जब सरकार आई, जब देश आज़ाद हुआ, अंग्रेज आए, तो इनके साथ मिलकर इन्होंने काम करना शुरू कर दिया। और यहाँ पर जैसे एग्जाम्पल है जो सरिस्का टाइगर रिजर्व है राजस्थान में, वहां पर जो विलेजर्स हैं वो हमेशा क्या करते हैं, कोशिश करते हैं अच्छे एनवायरनमेंट को क्रिएट करने के लिए। जैसे कि जो आपका माइनिंग है उसका हमेशा विरोध करते हैं ताकि Wildlife प्रोटेक्शन किया जा सके। और बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहां पर जो विलेजर्स हैं वो खुद से गार्डिंग करके हैबिटेट्स को, जानवरों के हैबिटेट्स को प्रोटेक्ट करते हैं और गवर्नमेंट के इन्वॉल्वमेंट को बिल्कुल नकार देते हैं कि नहीं, सरकार किसी भी तरीके से यहाँ नहीं आएगी, यहाँ का प्रोटेक्शन कौन करेगा, गाँव के लोग करेंगे। और वो रियली में प्रोटेक्ट करते हैं और अच्छी तरीके से पूरे सिस्टम को चलाते हैं। जैसे एग्जाम्पल यहां पर आप देख सकते हैं कि अलवर डिस्ट्रिक्ट के पांच गांवों के लोगों ने मिलकर राजस्थान में 1200 एकड़ का एक Forest डेवलप किया और इसको डिक्लेयर कर दिया गया भैरव देव डाकू सेंचुरी। अब यहां पर क्या हुआ, यहां पर ये जो सेंचुरी बनाई गई, यहां पर इन गांव के लोगों के द्वारा सेट ऑफ रूल्स बनाए गए, रेगुलेशन बनाए गए, जहां पर किसी भी तरीके से हंटिंग और भी किसी पोचिंग वगैरह अलाउड नहीं है। और इस गांव, इन पांच गांवों के लोग ही क्या करते हैं, Wildlife को प्रोटेक्ट करते हैं। बाहर से अगर कोई आता है उसके, उसके उसके प्रॉब्लम से, मतलब बाहरी लोगों से प्रोटेक्ट करते हैं। अब यहाँ पर देखिए sacred groves, wealth of diverse rare species, इसको आप चाहें तो खुद से पढ़ सकते हैं, मैं इसको छोड़कर आगे बढ़ रहा हूँ। तो आगे हमारे सामने यहाँ पर यही है कि देखिए और भी कई तरीके के मूवमेंट लोगों के द्वारा चलाए गए हैं, जैसे कि chipko movement जो कि हिमालय के रीजन में चलाया गया था, वहां पर क्या हुआ था, डिफॉरेस्टेशन को अपोज करने के लिए ये मूवमेंट काफी सक्सेसफुल रहा था, जहां पर जो कम्युनिटी है उसने वहां के लोकल जो इंडिजिनस स्पीसीज थे पेड़ों के, उनको बचाने के लिए पेड़ों से चिपक कर कटाई को रोकने के लिए मदद करते थे। इसके अलावा जो beej bachao andolan है तेहरी में, या फिर navdanya आंदोलन है, इसने भी एक तरीके से जो डाइवर्सिफाइड क्रॉप प्रोडक्शन है उसके ऊपर काम किया है और जो सिंथेटिक केमिकल्स का यूज होता है उसको एक तरीके से खत्म करने की कोशिश की गई है। इसके अलावा इंडिया में कई सारे इलाकों में क्या किया जाता है, ज्वाइंट Forest मैनेजमेंट प्रोग्राम चलाया जाता है। यहाँ पर क्या होता है कि जो सरकार है और जो लोकल कम्युनिटी है, गांव के लोग हैं, कम्युनिटी के लोग हैं, वो साथ में मिलकर काम करते हैं और साथ में मिलकर क्या करते हैं, एनवायरनमेंट को, जंगलों को प्रोटेक्ट करते हैं, लोकल जो आपका Wildlife है उसको प्रोटेक्ट करते हैं। अब यहाँ पर इसकी शुरुआत हुई थी 1988 में, जब उड़ीसा स्टेट ने यह रिजोल्यूशन पास किया था, ये सिस्टम की शुरुआत की थी और उसके बाद क्या किया गया, पूरे इंडिया के कई सारे इलाकों में इसको लागू किया गया। यहां पर कंसेप्ट ये होता है कि जो सरकार है वो लोकल कम्युनिटी के साथ मिलकर काम करती है, Wildlife को प्रोटेक्ट करती है, जंगलों को प्रोटेक्ट करती है और बदले में जो सरकार है वो लोकल कम्युनिटी को कुछ छूट दे देती है कि आप जंगल से कुछ चीज़ें ले सकते हैं, जैसे कि लकड़ी ले सकते हैं या फिर जो अपनी दवाइयाँ वगैरह या फिर खान पान की जो चीज़ें हैं उसको आप ले सकते हैं। ठीक है, अब यहां पर देखिए, यहां पर हमेशा हमें ध्यान रखना होगा कि देखिए जो लोकल कम्युनिटी है उसने इंडिया में आज तक बहुत बढ़ चढ़कर इन चीज़ों में हिस्सा लिया है और इसके साथ ही यहां पर इनको एक तरीके से आ, और भी ज़्यादा प्रोत्साहित करने की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत सारे इलाकों में अभी भी लोकल कम्युनिटी इतने इतनी ज़्यादा जागरूकता नहीं है और हमें क्या करना होगा, सभी लोगों को सिखाना होगा, पढ़ाना होगा, बताना होगा कि Wildlife क्यों इंपॉर्टेंट है, Forest क्यों इंपॉर्टेंट है, कैसे उसका कंजर्वेशन हो सकता है, कैसे लोग इन्वायरमेंट फ्रेंडली हो सकते हैं, इकोनॉमिकली रिवार्डिंग हो सकते हैं, मतलब बहुत तरीके के काम करने अभी भी बाकी हैं। यहाँ पर गौतम बुद्धा का एक कोट दिया गया है, आप इसको चाहें तो पढ़ सकते हैं, बहुत ही अच्छा कोट है। तो चैप्टर यहाँ पर समाप्त होता है, मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।